सीरिल गुमे किसी के प्यार में इन दिनों काफी जादा चर्चाओं में बना हुआ है जहां शो में 8 साल के लीप के बाद दो बच्चों के एंट्री दिखाई गई है और वो दो बच्चे कोई और नहीं बलकि तनमय रेशिय और आरिया सकारिया हैं जो अपनी छोटी उम्र में अपने किरदार को बखुवी परदे पर दर्शा रहे हैं और इतनी कम उम्र में ही दर्शकों के दिलों में अपनी अलग छाप छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं जहां लोग भी इन दोनों की एंट्री को खूब पसंद कर चुके हैं लेकिन दोस्तों वैसे तो आप इन दोन चाल्ड आटिस्ट कलाकारों के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें सबसे पहले बात करते हैं चोटे चाल्ड आटिस्ट तनमर इशी के बारे में तो आपको बता दें 9 अगस्त 2013 को इनका जन्म हुआ था और यह अभी अपनी स्टडी कर रहे हैं और आज इनके उम्र स चोशी महसीन खान के बेटे कायरव का किरदान निभा रहे थे इस शो से उनकी पॉपुलारिटी में काफी इजाफा हुआ है और बेहत का मुम्र में तनमय शहा ने काफी प्रसिद्धी हासिल कर ली है वो कई चायल्ड फैशन ब्रॉंस के लिए मॉडलिंग भी करते हैं सीरि बात करें इनकी माता के बारे में तो आपको बता दे रिशी के मदर मिसिस शहा जो लाइम लाइम लाइट से दूर रहना पसंद करती हैं जिसकी वज़े से इंटरनेट पर इनका नाम मौजूद नहीं है लेकिन आपको बता दे इनकी कुछ चुनिंदा तस्वीरे और मौडल है उनका जन 9 फरवरी 2017 को मुंबई महरास्टा में हुआ था बात करें इनके करियर के बारे में तो आपको बता दे आरिया सकारिया को अभीने इतना पसंद है कि जब वो शूटिंग नहीं कर रही होती तो बेचैन हो जाती हैं वो सेट पर सबके साथ जुड़ना पसंद करती हैं वो पहले से ही तकनी की रूप से मजबूत हैं और शौट सीन और निरंतरता के बारे में जानती हैं और अगर शूटिंग के दोरान इन्हें कुछ याद नहीं आता तो वो टीम को सूचित करती हैं कलाकार आरिया सकारिया चीकू की मम्मी दूर के नीमा ममी से बेहत प्यार करती हैं बता दें इनकी मम्मी के इंस्ट्रग्राम अकाउंट पर इनकी कई बोर्ड तस्वीरे देखने को मिल जाती हैं वेल दोस्तों इन चाल्ड आर्टिस्ट की मदर्स के बारे में जानकर आप क्या कहना चाहेंगे आप अपनी राए हमें कमेंट बॉ झाले